क्यों बोल रहा हूं कि आप लोग को इस बैटल के लिए तैयार हो जाना चाहिए इस अपुचिनिटी को हाथ से गबाना नी चाहिए मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं इसके पीछे एक बहुत बड़ा कारण है पहला तो SBI ने जो एक्स्टेंड किया है सिर्फ तीन दिन करके ये सा कर दिया है कि एक्जामनेशन हम करवाना चाहते हैं ये अलग बात है ये एक अलग सा एक समस्याए कि कोविड इस समय हमारे सामने खड़ा है लेकिन तीन दिन सिर्फ मसलन एड़ करना एक्शन सेंड डेट को बढ़ाना फॉर्म फिलप डेट को बढ़ाना ये दिखाता है कि S नोटिफिकेशन को पढ़े हैं आप नोटिफिकेशन को ध्यान से पढ़ेंगे न वहाँ पर प्री एक्जामनेशन कॉल लेटर वी विल बी रिलीजिंग फ्रॉम 26 अफ मई 2021 करके लिखा गया है यानि 26 तारीक को ये अटेंटिटिव है कि ये प्री एक्जामनेशन कॉल जाएगा वहाँ पे एक और बड़ी बात लिखी गई है वहाँ पे ये लिखा गया है कि अगर कोविड केसेस ज्यादा रहा तो जो फिजिकल क्लासस होती है वो ना होके ऑनलाइन मोर पे भी क्लास करा सकते हैं एक बहुत बड़ी बात है नीचे और पढ़ेंगे तो आपको चल जाएगा कि प्रिलिम्स के लिए जो कॉल लेटर है वो फर्स्ट आप जून से हम पब्लिश करा देंगे और टू टेंटिटिबली करके लिखा गया है देखिए जनाब समझदारों को इशादा काफी है जो अभी भी आँखों को बंद करके बैठे हैं उड़ जाईए वक चला गया तो फिर किसी को कोसने में किसी को कुछ नहीं मिलेगा रसर में चाहता हूं कि आप लोग पढ़ाई करें और टेसरीज लगाना ना छोड़ें अगर जून एक तारी को सच में अगर नोटिफिकेशन या कॉल लेटर आउट हो गया सच में आउट हो गया तो क्या पर बतारहूंगी कोविट के कैसे साकाल लेकिन विट फॉर 29 अप्मई 26 अप्मई में कुछ बाते जो है, हद जो है, हद्द जो है, कुछ बाते हैं अलिए लनी पर आउट हो जाएगा 26th मई को क्लिएर हो जाएगा we fooled on ready for this exam बस यही बताना चाहता हूँ आप test series करी दीजिए student फर्माईश का go corona code use करिए flat 50% is off मिल रहा है 50 mock test का formula अभी से अगर start नहीं करोगे तो जनाब लेट हो जाएगा start कर लीजिए पता नहीं कब होगा examination लेकि इन चीजे तो अभी जो चल रही है वो चल रही है दोस्ता है अपने हिसाब से चल रही है it's up to you आप कैसे अपने आपको संभाल रहे है मलते नेक्श वाले वीडियो पर तब तक ले जहीं जब हारत शबा खेर लविल अपने शेहत का बिलकु दियान रखेगा और इंस्टाग्राम में हमको फॉलो करिएगा इंस्टाग्राम में आप अपना डाउट समको पूछ सकते हैं टेलिग्राम बिलकु आपको जुड़ना चाहिए नमस्कार